बाद जनाब सुफियान आरिफ साहब को के उन्होंने बड़े प्यारे अंदाज में ना ते सर्वरे कोनेन पेश की और एक एक मिसरे पर आप दुआएं दे रहे थे मुबारकबात पेश कर रहे थे यकिनन वो बड़े प्यारे अंदाज में कि चुँके रिवायतों में आता है कि नाशरीब का पढ़ना भी अबादत सुनना भी अबादत लिखना भी अबादत और अलाहमदल्दल्दल्द यहां पर हम तीनों काम कर रहे थे मुअतरम जनाब आरिफ सुफियान जमाली साहब ने नाशरीब को लिखा और वो पढभ भी रहे थे उसी के साथ-साथ आप तमाम साहबान उससे सुन रहे थे और दौाओं से नवाज रहे थे और हम सुभान अल्ला, अलहमदलिल्ला, माशालला की सदाएं बलंग कर रहे थे यानि हम अपनी नेकियों में अजाफा भी कर रहे थे मैं बहुत सारी मुबारक बात पेश करते हुए आपको भी मुबारक बात पेश करता हूँ और उसी के साथ साथ ये जो बच्चे यहां बैठे हैं तो आप से गुजारिस करूँ जो आजू बाजू बाजू पास पडोस में जो लोग बैठे हैं वो जरा सा तवज्जे दें क्योंके ये बच्चे जो हैं तो इस मुलक का मुस्तक्बिल हैं इस कौम का मुस्तक्बिल हैं, इस समाज का मुस्तक्बिल हैं, इस मिल्लत का मुस्तक्बिल हैं, जिन को संभालना और इन्हें संभाल करके रखना हम पर लाजिम आता है, हमारी जिम्मादारी है, हम पर वाजिब है, क्योंकि आज मुलक का जो नक्षा देख रहे हैं हम, और जिस मुझे नौकरी की नहीं अब तमन्ना के फाइल से बच्चा मिरा खेलता है हमें अपने बच्चों को इस बात पर भी काइम करना है क्योंकि ये हमारे मुल्क का, हमारे समाज का, हमारी कौम का, हमारी मिल्लत का मुस्तक्बिल है और इन से हमारा मुस्तक्बिल जुड़ा हुआ है तो इस बात को हमें महसूस करना है हम सद्र आली विकार जनाब यह अब्दूल जबार साहब का इस वक्त नितजार कर रहे हैं उनके मुंतज़िर हैं पूरा मचायरह आप देख रहे हैं कि हमारे सामने जो है तो पूरा मचायरह सज गया है समर गया है जमील अक्तर जैटपुरी साहब तन्वीर अख्तर साहब उसी के साथ-साथ शकिल साहिल सूरती साहब और दीगर वो नाम जो उत्तर परदेश से और हिंदोस्तान के दीगर इलाकों से आप तक बुलवाए गए हैं जो यहाँ पर बड़ी मुहबतों के साथ जिने मदू किया गया है हो तमाम नाम यहाँ पर तश्रीफ रखते हैं वहीं जनाब आजाद अन्वर साहब शायर इसलाम जो हमारी सरपरस्ती फर्मा रहे हैं रफीक सरवर साहब सरपरस्ती फर्मा रहे हैं शकील बाबा साबिर हिंदुस्तानी साहब तो मैं यह चाहता हूँ कि अब आप लोग यकीनन आपको ऐसा लगेगा कि बहुत ज़्यादा वक्त हो गया है रईस भाई मुशायरे का बागाज हो जाना चाहिए और हमने तिलावत एकला में पाक से इस मुशायरे का आगाज भी कर दिया तो मैं चाह रहा था कि आप थोड़ा सा मेरा साथ दें ताके मैं जमील अक्तर जैदपूरी साहब से आपकी मुलाकात करवा दूँ वो आ जाएंगे और मुशायरे जारी हो जाएंगा फिर मैं पानी पीने के लिए पीछे चला जाओंगा और आप मुहबतों के साथ जमील अक्तर जैदपूरी साहब को समात कर रहे होंगे यह बड़ी मुहबतों के मामलात होते हैं जो मैं चंद लमहात के लिए आपके दर्मियान आ जाता हूँ और आपको धेर सारी मुहबतें दे करके जाता हूँ यह और लोग हैं जो यहीं सोचते हैं बोलते हैं लेकिन मैं यह ऐसी समझता हूं कि मैं मेरे भाईयों की मेरे मोषतरम बज़ुर्ग Girl सहाबान की आकर के थोड़ी सी खिद्मत कर लिया करता हूं इसी बहाने मैं गुफ्तकुकों कर लिया करता हूँ तो मैं आपको बता रहा था कि नाते सर्वरे कौनैन पढ़ रहे थे वहाँ से अब किसी भी पहलू पर हम शेर का आगाज नहीं कर सकते क्योंके जहां नाते सर्वरे कौनैन पढ़ी जाए वहाँ से आप किसी भी शेर का आगाज नहीं कर सकते लेकिन चुनके मैं चाहता हूं कि नात शर्वरे कौनेयन का सिलसला पूरी दुनिया में कभी खत्म नहीं होता क्युक्षे सिलसला उस वक्त भी नहीं खत्म होगा जबकि कयामत हमारे सर पर आ चुकी होगी तो इस वक्त हम इस नात शरीप के सिलसले को जो मुहतरम जनाब सुफियान आरिप तक था उस सिलसले को यहाँ पर मुलतवी करते हुए आगे किसम तर सफर करते हैं अब मैं आपको बताऊं कि मैं जमील अक्तर जैद पूरी साहब को आवाज देने जा रहा हूँ आप अगर बेदार हैं और चाहते हैं कि मुशायरे का आगाज हो जाए तो मुझे बताएं चलिए ठीक है यहाँ तक हो गया मामला अब आगे और जब आप बढ़ जाएंगे मुझे लगेगा कि आप बेदार हैं तो मैं उन्हें आवाज दूँगा और बिल्कुल आप तक पहुचाऊंगा लेकिन मुझे लगना चाहिए अरे रिजवान ऐसे थोड़ी भाईया ऐसे लगना चाहिए कि आप लोग पुरजोश हो करके उत्तर परदेश की सरजमीन से उट करके जो नाजी में मुशायरा आज पूरे मुलकों में अपनी सलाइयत और काबलियत का लोहा मनवा रहा है और जो बता रहा है कि मेरे अंदर सलाइयत है मेरे अंदर काबलियत है मैं अर्दू वाला हूँ मैं तहजीब वाला हूँ मैं तमद्दू वाला हूँ तो जब आप उनका इस्तिक्बाल करना है तह तो मुझे लगना चाहिए मैं चार मिस्रों से उन्हें आवाज देने जा रहा हूं मेरा बेटा शौयब कास्मी यहां पर अपने अहबाब के साथ तश्रीफ रखता है मुझे बड़ी मसर्रत होती है कि इनके वालिदे गिरामी जो मेरे उस्ताद में जनाब रईस कास्मी साहब जिन्होंने मुझे चलना सिखाया मुझे बोलना सिखाया मैं उनका शुक्रों गुजार हूँ और उनकी दौाईं चाहते हुए मैं इन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अर्दू का दामन थामे हुए हैं और उर्दू के पर्चम को बलंद किये हुए हैं मैं चार मिस जैदपूरी साहब की आपको जरूरत है और मैं उन्हें आवाज दे दूंगा अगर आप नहीं उस तरह से इस्तिक्बाल करेंगे तो फिर चार मिसरे पढ़ूंगा फिर आप नहीं आवाज देंगे इस्तिक्बाल करेंगे फिर चार पढ़ूंगा और आप ऐसा सोचिए नहीं कि मैं डर जाओंगा आप चिलाएंगे मैं भाग जाओंगा अलाहमदलिल्ला लाखों के मजमे में आपका ये छोटा भाई गुफटगू करता है और ये आपकी दुआएं हैं जो साथ होती है तो हम जैसे छोटे लोग तूटा फूटा लवज बोल लिया करते हैं तो आज हालाज जो हिंद्वस्टान के बने हुए हैं वो इस शेर कहने पर मुझे मजबूर कर रहे हैं किसको आदाप से जुकना है ज्ड़कना है किसे एक नज़र देख के दर्बान समझ लेते हैं जोग उर्दू को मुसलमान समझ लेते हैं इसलिए जल्म का बनती है निशाना उर्दू लोग उर्दू को मुसल्मान समझ लेते हैं मुझे लगता है आपने जितनी शिद्दत के साथ तालिया बजा दी है तो मुझे जाना चाहिए और जमील अक्तर जैदपूरी साहब को आना चाहिए वगरना आप सच में एतराज जताने का फिर हक रखते हैं एक मरतबा पुर्जोर तालिया बजाए जमील अक्तर जैदपूरी साहब का इस्तिक्बाल करें